जय हिंद साथियों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेरे प्यारे साथियों का BA Semester Wala में। जी हाँ दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है, तो लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। आज के इस क्लास में साथियों हम लोग कवर करेंगे BA 3rd year 6th semester exam 2024-25 में medieval history, यानी दोस्तों आपका मध्यकालीन इतिहास। ठीक है, कितने बच्चे History इसको बोलते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एक History और होता है एशियंट History, यानी प्राचीन इतिहास, ये आपका इतिहास है। ठीक है, चलिए इसमें मैं आपको बता देता हूँ। देखिए 6 semester मध्यकालीन इतिहास पेपर 1 है, क्लास 5 है, और जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है उसका पेपर कोड एच आई एस 306 है। ठीक है, पेपर का नाम है Era of Gandhi and Mass Movement, Gandhi का युग और जन आंदोलन। दोस्तों आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, किसी भी राज्य से हैं, आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, 6 semester मध्यकालीन इतिहास, Era of Gandhi and Mass Movement. चले क्लास 5 से आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs question answer मिलेंगे, वो भी नोट्स के साथ आपको मिलेंगे। ठीक है, जैसे मैंने फिफ्थ semester में आपको पढ़ाया था साथियों, 6th semester में भी उसी तरह से पढ़ाया जा रहा है। फिफ्थ semester में जो आपको नोट्स में दिए गए थे उसमें से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आए थे। 6th semester में भी नोट्स को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। ठीक है, चले आपसे एक रिक्वेस्ट और है, PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, Telegram Group का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे JOIN कर लीजिएगा टेलीग्राम, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर लूँगा, वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिल जाएगा। ठीक है, ये सभी जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स दिए रहते हैं ये सभी आपको मिल जाएंगे। ठीक है, इससे क्या होता है, आपका रिवीजन भी होता रहेगा और जो आपको ये इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं ये भी आपको मिल जाएगा पढ़ने के लिए। क्लास स्टार्ट करने से पहले साथियों मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स बता देता हूँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने ही ये वाले हैं, पूरे 100% आएंगे। ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहला जो की पॉइंट्स है ये है, महात्मा गांधी ने क्रिप्स मिशन को पोस्ट डेटेड चेक कहा था, ये 100% आपके एग्जाम में आएगा। ठीक है, तो एक प्रश्न आपका ये, अ, कंफर्म हो गया। दूसरा क्या है, ब्रिटिश सरकार द्वारा 11 मार्च 1942 को क्रिप्स मिशन की घोषणा की गई थी। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछेगा क्रिप्स मिशन की घोषणा कब की गई थी, 11 मार्च 1942, किसके द्वारा भैया, ब्रिटिश सरकार के द्वारा। ठीक है, अच्छा आगे देखिए, 23 मार्च 1942 को सर स्टैफोर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में क्रिप्स मिशन भारत भेजा गया था। आपके एग्जाम में पूछता है क्रिप्स मिशन को भारत में कब भेजा गया था, 23 मार्च 1942 को, किसके द्वारा भैया, स्टेफोर्ड क्रिप्स के द्वारा। ठीक है, आगे देखिए, क्रिप्स मिशन का मुख्य उद्देश्य क्या था भैया, द्वितीय विश्व युद्ध में भारत का समर्थन प्राप्त करना। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछेगा क्रिप्स मिशन का उद्देश्य क्या था, तो द्वितीय विश्व युद्ध में भारत का समर्थन प्राप्त करना चाहता था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। ठीक है, ध्यान रखेंगे।
आगे देखिए इसमें क्या लिखा गया है, 11 अप्रैल 1942 को क्रिप्स मिशन को भारत के सभी दलों ने अस्वीकार कर दिया था। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछता है क्रिप्स मिशन को भारत में कब अस्वीकार किया गया था, तो 11 अप्रैल 1942 को। ठीक है, चले ये सभी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में 100% आने ही वाले हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए इसमें पहला प्रश्न क्या पूछा गया है, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में शामिल किया गया था। ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। चलेंगे, इसमें ध्यान रखेंगे साथियों, भारत सरकार अधिनियम 1935 में अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। इस अधिनियम को 4 अगस्त 1935 को शाही स्वीकृति मिली थी। ठीक है, ध्यान रखिएगा, भारत सरकार अधिनियम 1935 को शाही स्वीकृति कब मिली थी? 4 अगस्त 1935 को। प्रश्न नंबर दो आपका पूछा गया है इसमें साथियों, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण किस अनुच्छेद के लिए है? तो अनुच्छेद 29 के लिए है। ठीक है, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण अनुच्छेद 29 में दिया गया है, ध्यान रखेंगे। चलिए तीसरा प्रश्न बहुत ही शानदार है, भारतीयों और देश के विभाजन को सत्ता हस्तांतरित करने की योजना निम्न में रखी गई थी। किसमें रखी गई थी भैया? तो कैबिनेट मिशन योजना में रखी गई थी। ठीक है, भारतीयों और देश के विभाजन को सत्ता हस्तांतरित करने की योजना कैबिनेट मिशन योजना में रखी गई थी। देखिए एक ही प्रश्न को दो बार पढ़ने का सिर्फ एक ही मतलब है, कितने बच्चे दोबारा क्लास नहीं देख पाते हैं, ठीक है, ताकि उनको एक ही बार में याद हो जाए। ठीक है, चले चौथा प्रश्न आपका क्या है, मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे मसौदा समिति के अध्यक्ष। इसमें कुछ की पॉइंट से ध्यान से पढ़िएगा। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति यानी मसौदा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। संविधान सभा ने 29 अगस्त 1947 को भारत के लिए एक मसौदा संविधान तैयार करने के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में मसौदा समिति का गठन किया गया था। ठीक है, बहुत ही शानदार प्रश्न है ये। चलिए पांचवा प्रश्न क्या है आपका, आई एन ए की स्थापना कब हुई थी? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। तो सिंगापुर में हुई थी भैया, कब हुई थी ये भी देख लीजिएगा। Indian National Army, I N A का फुल फॉर्म पूछता है तो इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना मूल रूप से कैप्टन मोहन सिंह ने सितंबर 1942 में जापान के भारतीय युद्धबंदियों पी ओ डब्ल्यू एस के साथ सिंगापुर में की थी। ठीक है, बहुत ही शानदार ये प्रश्न है।
चलिए प्रश्न नंबर छः आपका क्या पूछा गया है, उन्नीस सौ तिरालीस में कहाँ पर आज़ाद हिंद फौज अस्तित्व में आई? तो सिंगापुर में आई थी भैया, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर सात क्या है आपका, I N A की स्थापना कहाँ हुई थी? तो I N A की स्थापना सिंगापुर में हुई थी, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ क्या पूछा गया है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सिंगापुर में की गई थी, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए एक ही प्रश्न को कई तरह से पूछेगा, इसलिए मैंने कई तरह से बता दिया, ठीक है। चलिए नवा प्रश्न है आपका, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किस स्थान पर किया था? तो सिंगापुर में किया था, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस आपका क्या पूछा गया है, गांधी जी को किसने सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? देखिए ये जो प्रश्न है इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर में और सुभाष चंद्र बोस में। तो ध्यान रखिएगा, सर्वप्रथम राष्ट्रपिता अगर जो कहे थे वो सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। इस प्रश्न को रखने का सिर्फ एक ही मकसद था, जो बच्चे कंफ्यूजन में हैं ताकि उनको कंफ्यूजन उनका दूर हो जाए, ठीक है। गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, ठीक है। ये हर साल क्या होता है, बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं, इसलिए मुझे बताना पड़ता है, ठीक है। चलिए ग्यारहवां प्रश्न क्या है आपका, अंग्रेजों ने भारत की संविधान सभा बनाने की मांग किस वर्ष स्वीकार की थी? तो जो अंग्रेज थे वो भारत की संविधान सभा बनाने की जो मांग स्वीकार की थी 1940 में किए थे ये लोग, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही शानदार प्रश्न है ये। चले बारह नंबर प्रश्न क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन क्रिप्स मिशन की विफलता का तत्कालीन प्रभाव था? तो भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, क्रिप्स मिशन की विफलता का तत्कालीन प्रभाव था, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न क्या है, क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों को आगे की तारीख का चेक यानी पोस्ट डेटेड चेक किसने माना? तो महात्मा गांधी जी ने माना, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब एक बात मेरी ध्यान से सुनिए, आपके प्रश्न में जब भी पोस्ट डेटेड चेक आएगा तो उसका उत्तर महात्मा गांधी होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इस प्रश्न को किसी भी तरह से आपको उलझा करके पूछेगा तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर चौदह क्या है, क्रिप्स मिशन भारत कब आया? क्रिप्स मिशन भारत 1942 में आया था, ठीक है। चौदह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्रिप्स मिशन भारत 1942 में आया था। अच्छा, कुछ इसमें मैं की पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ, ये अलग से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। गोलमेज सम्मेलन के बारे में आपको कुछ बता देता हूँ। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था, ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो प्रथम गोल में गोलमेज सम्मेलन 1930 में आयोजित किया गया था और जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था साथियों, ठीक है, यह सितंबर 1931 से पहले मार्च 1931 में गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है। दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, ये ध्यान रखेंगे। और जो तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1932 में हुआ था, यानी प्रथम 1930 में, द्वितीय 1931 में और जो तृतीय गोलमेज सम्मेलन है 1932 में हुआ था, ठीक है। अच्छा, लेबर पार्टी, गांधी और कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में शामिल नहीं हुए थे, ठीक है। एग्जाम में पूछता है आपके, इनमें से कौन गोलमेज सम्मेलन में शामिल नहीं हुआ था? तो लेबर पार्टी, गांधी जी और कांग्रेस, ठीक है, ये तीनों गोलमेज सम्मेलन में शामिल नहीं हुए थे। अच्छा, सविनय अवज्ञा आंदोलन से लेकर के मैं आपको कुछ बता देता हूँ। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 के दांडी मार्च के बाद शुरू हुआ। इस आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था। जब ब्रिटिश सरकार ने उनकी मांगों पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी थी तो महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया 1930 में दांडी यात्रा के बाद, ठीक है। ध्यान रखेंगे, मार्च 1930 में महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से दांडी तक ऐतिहासिक दांडी यात्रा शुरू की। सविनय अवज्ञा आंदोलन में कौन-कौन शामिल थे भैया? नमक कानूनों की अवहेलना, शराब का बहिष्कार, करो और राजस्व का भुगतान न करना, ठीक है। चलिए, ये भी पूछता है कौन-कौन सविनय अवज्ञा आंदोलन में क्या-क्या शामिल था, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में मैं आपको कुछ बता देता हूँ, इससे भी पूछा जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड वर्ष 1919 में अमृतसर में हुआ था। यह तब हुआ था जब ब्रिगेडियर जनरल के कार्यवाहक रेजिनाल्ड डायर ने ब्रिटिश भारतीय सेना के सैनिकों को निहत्थे भारतीय नागरिकों की भीड़ पर अपनी राइफलों को निशाना बनाने का निर्देश दिया। जलियांवाला बाग 6.27 एकड़ का सार्वजनिक उद्यान है, यानी बगीचा है, ठीक है, पार्क है एक तरफ से, ध्यान रखेंगे। पंद्रह नंबर प्रश्न क्या है? भारत छोड़ो आंदोलन किसके प्रत्युत्तर में शुरू किया गया था? तो यह क्रिप्स प्रस्ताव जो था इसके प्रत्युत्तर में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। प्रश्न नंबर सोलह क्या है? क्रिप्स मिशन भारत कब भेजा गया था? क्रिप्स मिशन को भारत में मार्च 1942 में भेजा गया था। सोलह का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? सर स्टैफोर्ड क्रिप्स की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत को अधिराज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए, ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अट्ठारह नंबर प्रश्न क्या कहा गया है? निम्नलिखित में से कौन क्रिप्स प्रस्ताव का हिस्सा नहीं था? तो भारतीय संविधान की रूपरेखा के लिए एक निर्वाचित घटक विधानसभा जो है ये आपका क्रिप्स प्रस्ताव का हिस्सा नहीं था। बाकी भारत को डोमिनियन यानी अधिराज्य का दर्जा देना ये शामिल था। भारत की रक्षा ब्रिटिश हाथों में रहेगी ये भी, और जनरल जो गवर्नर जनरल है इनकी शक्तियाँ बरकरार रहेंगी, ये सभी क्रिप्स प्रस्ताव में कहा गया था। आपका दूसरा नंबर जो बी ऑप्शन है ये नहीं कहा गया था। उन्नीस नंबर प्रश्न आपका क्या कहा गया है? द्वितीय विश्व युद्ध में लड़ने के लिए भारतीयों का पूर्ण सहयोग प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में कौन सा मिशन शुरू किया गया था? तो क्रिप्स मिशन शुरू किया गया था भैया, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बीस क्या कहा गया है? भारत में क्रिप्स मिशन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? विंस्टन चर्चिल थे। ठीक है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। भारत में क्रिप्स मिशन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल थे। बहुत ही शानदार यह है, ध्यान रखिएगा, यह प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा। चलिए सुभाष चंद्र बारे के, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में मैं कुछ बता देता हूँ। इनसे तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आने ही वाला है। तो इनका जन्म तेईस जनवरी अट्ठारह सौ संतानवे को हुआ था और इनकी मृत्यु 18 अगस्त 1945 को हुई थी। ठीक है, जन्म तेईस जनवरी उन्नीस अट्ठारह सौ संतानवे, मृत्यु अठारह अगस्त 1945। ये जन्म और मृत्यु पूछेगा जरूर, ध्यान रखिएगा। भारत के सबसे प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानियों में से सुभाष चंद्र बोस एक थे। ठीक है, 1942 में उन्होंने आज़ाद हिंद फौज के भारतीय सैनिकों द्वारा जर्मनी में नेताजी शीर्षक अर्जित किया था। सुभाष चंद्र बोस को बहुत प्रसिद्ध नारे के साथ श्रेय दिया जाता है, मुझे खून दो। ठीक है, तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। साथ ही जय हिंद का नारा भी इन्होंने दिया था। ठीक है, चले, उन्हें सिंगापुर से अपने संबोधन में महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहने वाले पहले व्यक्ति के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, अब आपका कंफ्यूजन दूर हो गया कि रविन्द्रनाथ टैगोर और सुभाष चंद्र बोस में किसने सर्वप्रथम गांधी जी को महात्मा का उपाधि दी थी। ठीक है, तो सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था, ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में मैं आपको कुछ बता देता हूँ। देखिए, सरदार पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को नाडियाड गुजरात में हुआ था। वह भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे। ठीक है, भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, उन्होंने भारतीय संघ बनाने के लिए कई भारतीय रियासतों के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बरदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल पर सरदार शीर्षक दिया, जिसका अर्थ है एक प्रमुख या एक नेता। ठीक है, चलें।
ध्यान रखेंगे साथियों, भारत को एकीकृत यानी एक भारत और एक स्वतंत्र राष्ट्र बनाने के लिए उन्हें, उनके महान योगदान के लिए उन्हें भारत के वास्तविक एकीकरण के रूप में मान्यता प्राप्त है। आगे देखिए, उन्होंने भारत के लोगों से श्रेष्ठ भारत, सबसे महत्वपूर्ण भारत बनाने के लिए एकजुट होकर जीने का अनुरोध किया था। जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, भारत के सिविल सेवकों के संरक्षक संत के रूप में भी याद किया जाता है, क्योंकि उन्होंने आधुनिक अखिल भारतीय सेवा प्रणाली की स्थापना की थी। आपके एग्जाम में पूछा जाता है, अखिल भारतीय सेवा प्रणाली की स्थापना किसने की थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। चलें, इसमें प्रश्न नंबर 21 आपका क्या पूछा गया साथियों, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कौन सी युवा महिला नेता अवज्ञा और प्रतिरोध का प्रतीक थीं? तो साथियों ये अरुणा आसफ अली थीं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 22 आपका क्या कहा गया है, भारत छोड़ो प्रस्ताव को स्वीकृति देने के लिए अखिल भारतीय कांग्रेस समिति एआईसीसी की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो बॉम्बे में की गई थी भैया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 23 क्या पूछा गया है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसे बिहार की लक्ष्मीबाई भी कहा जाता था? तो राम स्वरूप देवी जी को, ठीक है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान बिहार की लक्ष्मीबाई भी कहा जाता था, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर 24 क्या है आपका, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान केशव प्रसाद ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? तो अग्रदूत पत्रिका का प्रकाशन किया था। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 25 आपको क्या कहा गया है, किसने भारत छोड़ो शब्द को प्रतिपादित किया? तो यूसुफ मेहर अली ने, ठीक है, भारत छोड़ो शब्द को प्रतिपादित किया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए प्रश्न नंबर 26 देखेंगे हम लोग क्या है। चलिए 26 नंबर प्रश्न आपका पूछा गया है, किस भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलन को अगस्त आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है? तो भारत छोड़ो आंदोलन को, ठीक है, अगस्त आंदोलन के रूप में जाना जाता है। अच्छा, जो भारत छोड़ो आंदोलन है साथियों, इसको एक नाम और से जाना जाता है, अगस्त, ठीक है, मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देख लिए, अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त आंदोलन और अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, दोनों नाम याद रखिए आप लोग। 27 नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ? 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ। प्रश्न नंबर 28 क्या है, गांधी जी ने 8 अगस्त 1942 को प्रसिद्ध करो या मरो का भाषण दिया था, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
प्रश्न नंबर उनतीस आपका क्या पूछा है, 11 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सात छात्रों को पटना सचिवालय के पास झंडा फहराने के दौरान पुलिस की गोलियों द्वारा मार दिया गया था। उस जिला मजिस्ट्रेट का नाम क्या था जिसने इस छात्रों के जुलूस पर गोलीबारी करने का आदेश दिया? तो उसका नाम था W G Archer. B option correct है ये। प्रश्न नंबर तीस आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मुंबई के गोवालिया टैंक मैदान में भारतीय ध्वज फहराया था? तो अरुणा आसफ अली जी ने फहराया था। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकतीस आपका पूछा गया है, कैबिनेट मिशन योजना कब प्रकाशित हुई थी? 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन योजना प्रकाशित हुई थी। याद रखिएगा, 16 मई 1946 कैबिनेट मिशन योजना प्रकाशित हुई थी। प्रश्न नंबर बत्तीस क्या है, कैबिनेट मिशन योजना का मुख्य उद्देश्य निम्न में से क्या था? भारत के लिए पूर्ण स्वरा-, स्वराज को संभव बनाना कैबिनेट मिशन योजना का मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, पूर्ण स्वराज बनाना कैबिनेट मिशन का मुख्य उद्देश्य था भारत को। तैंतीस नंबर प्रश्न क्या पूछा है, भारत में जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार कब बनी? तो 1946 में बनी थी। अच्छा, डेट भी याद रखिएगा, 2 सितंबर 1946। ठीक है, भारत में जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946 को बनी थी। ठीक है, देखिए डेट याद करना साथियों बहुत जरूरी है। मैं फिफ्थ सेमेस्टर में भी बार-बार बोल रहा था, सिक्स सेमेस्टर में भी बोल रहा हूँ। ठीक है, डेट याद रखिए क्योंकि डेट ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। चौंतीस नंबर प्रश्न क्या है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? कैबिनेट मिशन मार्च 1946 को भारत आया था। ठीक है, कब मार्च में कब आया था? 24 मार्च को। ठीक है, कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को नई दिल्ली पहुंचा था। ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर 35 क्या पूछा गया है, मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई की धमकी कब दी थी? तो 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई करने की धमकी दी थी। अच्छा, ये धमकी में क्या कहा गया था, मुस्लिम लीग ने धमकी में क्या कहा था और ये धमकी क्या था, मैं आपके बा-, उसके बारे में बता देता हूँ, ध्यान से देखिए। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को ब्रिटिशों के भारत छोड़ने के बाद एक अलग मुस्लिम मातृभूमि के लिए प्रत्यक्ष कार्रवाई करने का फैसला किया था। इस दिन को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के नाम से भी जाना जाता है। इसे 1946 कलकत्ता हत्याओं के नाम से भी जाना जाता है।
इस दिन कोलकाता में भीषण दंगे शुरू हो गए थे। इन्हें कलकत्ता दंगा या कलकत्ता का भीषण हत्याकांड, ठीक है, कहते हैं। इन दंगों में पाँच हज़ार से लेकर के दस हज़ार लोग मारे गए और लगभग पंद्रह हज़ार घायल हो गए थे। इन दंगों की शुरुआत मुस्लिम लीग ने की थी और इसका नेतृत्व मुहम्मद अली जिन्ना ने किया था। इन दंगों की वजह कौन थे? महात्मा गांधी और नेहरू के फैसले से नाराज़ होना बताया गया था, ठीक है। जो महात्मा गांधी थे और नेहरू थे, इनके फैसले से नाराज़ हो गए थे मोहम्मद अली जिन्ना और कलकत्ता में पाँच हज़ार से दस हज़ार लोगों की हत्या कर दी थी, ठीक है। चले प्रश्न नंबर छत्तीस क्या है आपका? महात्मा गांधी ने नमक सत्याग्रह कब किया? महात्मा गांधी ने नमक सत्याग्रह 1930 में किया था, ठीक है, 12 मार्च, ठीक है, 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने नमक सत्याग्रह किया था। ध्यान रखेंगे, महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से 78 साथियों के साथ तीन सौ छियासी किलोमीटर की लंबी यात्रा की थी, जिसे दांडी मार्च या नमक सत्याग्रह से नाम से जाना जाता है। यह यात्रा 6 अप्रैल 1930 को दांडी के तटीय शहर तक पहुंचकर खत्म हुई थी। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है दांडी मार्च कब खत्म हुआ था? 6 अप्रैल 1930 को। शुरू कब हुआ था? 12 मार्च 1930 को। शुरू कब हुआ था और ख़त्म कब हुआ था, दोनों याद रखना जरूरी है। चले प्रश्न नंबर थर्टी सेवन क्या है? गुजरात में बारदोली सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुआ? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के, ठीक है। बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? तो गुजरात के बारडोली में 1928 में हुए बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, ठीक है। बारदोली सत्याग्रह 1928। चलें प्रश्न नंबर अड़तीस पूछा गया है, लाहौर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। प्रश्न नंबर उनतालीस आपका पूछा गया है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष स्थगित किया गया? देखिए यहाँ पूछा है स्थगित मतलब रोक दिया गया, ठीक है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को 1934 में रोक दिया गया था, ठीक है। देखिए 7 अप्रैल 1934 को वापस ले लिया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन को। चले अगला प्रश्न देखते हैं, 40 नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा गया है, बिहार में नमक सत्याग्रह सबसे पहले कहाँ शुरू हुआ? तो बिहार में नमक सत्याग्रह सबसे पहले चंपारण और सारण में शुरू हुआ। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कब हुआ था भैया? बिहार में नमक सत्याग्रह 6 अप्रैल 1930 को सारण में शुरू हुआ था। सारण और चंपारण बिहार में सत्याग्रह शुरू करने वाले पहले दो जिले थे।
प्रश्न नंबर इकतालीस आपका पूछा गया है, बिहार के सारण में नमक सत्याग्रह कब हुआ? तो 6 अप्रैल 1930 को बिहार के सारण में नमक सत्याग्रह हुआ था। देखिए ऊपर मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है, हवा में बिल्कुल भी मत पढ़िएगा, आराम से ध्यान से पढ़ते चलिएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। प्रश्न नंबर बयालीस क्या है, प्रसिद्ध गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो 1931 में, ठीक है, 5 मार्च 1931। देखिए डेट याद करना साथियों बहुत जरूरी है। तो 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था, ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चले अगला प्रश्न देखेंगे, तिरालीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? तो लॉर्ड इरविन के सुझावों से भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था। प्रश्न नंबर चौवालीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा नहीं थी? तो पृथक निर्वाचन मंडल, ये आपकी नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा नहीं थी, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। बाकी डोमिनियन दर्जा, एकात्मक तथा लोकतंत्रीय केंद्र, वयस्क मताधिकार, ये सभी नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा थी। पृथक निर्वाचन मंडल ये रिपोर्ट की, नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा नहीं थी, ठीक है। बहुत ही शानदार प्रश्न है, ध्यान रखेंगे साथियों। चलें आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पैंतालीस देखते हैं क्या पूछा गया है, साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया? तो साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था। अच्छा ध्यान रखेंगे, इसमें कुछ की पॉइंट्स दिए हैं, ध्यान से पढ़िएगा। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को भारत आया था। इसे भारतीय वैधानिक आयोग के नाम से भी जाना जाता है। आपके एग्जाम में पूछता है भारतीय वैधानिक आयोग किसे कहा जाता है? साइमन कमीशन को। साइमन कमीशन कब आया? 3 फरवरी 1928। यह ब्रिटिश संसद के सात सदस्यों का एक समूह था। साइमन कमीशन ब्रिटिश संसद के सात सदस्यों का एक समूह था, जिसका गठन 8 नवंबर 1927 को किया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। मैं बता देता हूँ, 8 नवंबर, ठीक है, 8 नवंबर 1927 को साइमन कमीशन का गठन किया गया था, लेकिन भारत 3 फरवरी 1928 में आया था साइमन कमीशन। इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे भैया? सर जॉन साइमन, ठीक है। इसमें लेबर नेता क्लेमेंट एटली भी थे। और देखिए क्लेमेंट एटली बाद में 1945 से 1951 तक यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री बने, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही शानदार की पॉइंट्स है ये सभी। आप लोग PDF डाउनलोड कर लीजिएगा और ज़रूर पढ़ लीजिएगा। प्रश्न नंबर छियालीस आपका पूछा गया है, साइमन आयोग नियुक्त किया गया था। अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया ना, 8 नवंबर, ठीक है, 8 नवंबर 1927 को साइमन आयोग नियुक्त किया गया था, लेकिन भारत कब आया था? 3 फरवरी 1928, ठीक है, 3 फरवरी 1928 में भारत आया था और साइमन आयोग की नियुक्ति 8 नवंबर 1927 में हुई थी, ठीक है।
ये प्रश्न आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, इसीलिए मैं काफ़ी अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सैंतालीस क्या है, साइमन कमीशन पहली बार भारत आया तो 1928 में आया था, ठीक है। तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस साइमन कमीशन पहली बार भारत आया था। प्रश्न नंबर अड़तालीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित साइमन कमीशन के सदस्यों में कौन उदारवादी था? तो जो सर जॉन साइमन थे, ठीक है, ये साइमन कमीशन के सदस्यों में उदारवादी थे। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अड़तालीस का। प्रश्न नंबर उनचास क्या है, नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी। तो नेहरू रिपोर्ट नेहरू के पापा, ठीक है, मोतीलाल नेहरू ने तैयार की थी। इनको एम एल नेहरू कहा जाता है, ठीक है, मोतीलाल नेहरू, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेहरू रिपोर्ट को साल 1928 में ब्रिटिश भारत के एक सर्वदलीय सम्मेलन की समिति ने तैयार किया था। इस समिति के अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे और उनके बेटे जवाहरलाल नेहरू इसके सचिव थे, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो एक सर्वदलीय सम्मेलन समिति थी, लेकिन जो नेहरू रिपोर्ट थी इसके अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू। इसके सचिव कौन थे? इनके बेटे जवाहरलाल नेहरू। चले प्रश्न नंबर पचास क्या पूछा गया है, नेहरू रिपोर्ट का संबंध है मोतीलाल नेहरू से है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, क्लास अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस क्लास को आगे जरूर शेयर करेंगे। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट मॉडल पेपर में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।